नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम नमाम्यहम। हम सहोदर है आर्य राष्ट्र के रहने वाले मेरे हम अमर भाइयों, आप सभी को मेरा नमस्कार है, स्वागत है आप सभी का अपने पसंदीदा प्रोग्राम Nadi Vaidya Kayakalp के अंदर। आज हम बात करते हैं कैल्शियम के। तकरीबन डॉक्टर टेस्ट करके कहते हैं कैल्शियम कम बन रहा है, कोई कहता है विटामिन बी कम कर रहा, कोई कहता है डी कम बन गया, विटामिन बी कम हो गया। लेकिन आयुर्वेद क्या कहता है? क्योंकि आयुर्वेद कहता है किसी भी रोग का ज़्यादा होना, किसी भी चीज़ का ज़्यादा होना या कम होना, दोनों ही बीमारी। कैल्शियम कम होना भी बीमारी, कैल्शियम ज़्यादा होना भी बीमारी। अब इन्होंने बता दिया कैल्शियम कम है, आपने कैल्शियम खाना शुरू कर दिया तो बढ़ जाएगा, जहाँ बढ़ेगा वहाँ बढ़ाई के रोग हो गए, जहाँ कम रहेगा वहाँ कम होने के रोग हो गए। लेकिन ये पहले जानना जरूरी कि कैल्शियम कम क्यों होता है। कैल्शियम कम होने का सबसे बड़ा कारण शरीर के अंदर समय पर भोजन न करना, और जितनी आप व्यायाम करते हैं उसके अनुसार पौष्टिक आहार के न लेने से शरीर में कैल्शियम कम हो जाता है। और अगर आपका इंटेस्टाइन सिस्टम कमज़ोर है, पाचन संस्थान कमज़ोर है, तो वहाँ भी आपके शरीर के अंदर कैल्शियम कम होकर के आमरस बढ़ जाता है, और आमरस नसों में से गुजरता हुआ, क्योंकि सबसे ज़्यादा रक्त का स्थान आपके होठ होते हैं, तो होठों में झुंझुनाहट पैदा कर देता है, उंगलियों में झुंझुनाहट होने लग जाती है, सुन्नपन आने लग जाता है, तो समझो कैल्शियम की कमी होती जा रही। या आपके अंदर जोश नहीं रहता, आप थके थके रहते हैं, नींद ज़्यादा आने लग जाती है, नाखून जल्दी बढ़ने लग जाते हैं। तो ये सभी आयुर्वेद के अंदर कहा गया कि कैल्शियम कम हो गया। कई बार आपने देखा होगा कि नाखून खाते हैं बहुत से बच्चे, तो नाखून खाने वाले को भी आयुर्वेद कहता है कि कैल्शियम कम हो गए। लेकिन ये कम क्यों होता है? मैंने बताया कि आप पौष्टिक आहार नहीं करेंगे, मेहनत ज़्यादा करेंगे तो आपका कैल्शियम कम हो जाता है। लेकिन अगर इस कैल्शियम के साथ कम होने के साथ आपको बार बार बुखार बनता है शरीर, तो फिर ये कैल्शियम की कमी नहीं है। एक आने वाले भविष्य में एक ऐसा रोग बनने जा रहा है जिसको हम blood Cancer कह सकते हैं या हड्डियों का कैंसर कह सकते हैं। ये आपको आने का सूचक है। अगर आपकी पूरी बॉडी में दर्द होने लग जाए, आपके मांसपेशियों में ऐंठन शुरू हो जाए, जल्दी जल्दी आपको बुखार बढ़ने लग जाए, शरीर थकने लग जाए, याददाश्त कमज़ोर होने लग जाए, तो समझिए आप एक भयंकर रोग की तरफ बढ़ रहे हैं जिसका नाम है blood Cancer, हड्डियों का कैंसर।
और जब ये कैल्शियम बढ़ जाता है तो हड्डियों में गांठें बन जाती है, हड्डियाँ फूल जाती है, वे हड्डियों का कैंसर। जब ये बढ़ जाता है तो लीवर सिरोसिस भी पैदा करता है, लीवर का कैंसर भी बना देता है, क्योंकि रक्त के अंदर दोष आ जाता है और ये रक्त का दोष जो लीवर के अंदर हो जाता है और हड्डियों के अंदर हो जाता है, तो आपके अंदर ये बीमारी बढ़ जाती है। अब पहले मारे शोधित है, आपको जैसे ही लक्षण लगता है आप शुरू कर दीजिए अपना ट्रीटमेंट, क्योंकि एलोपैथी तो जब बताएगी जब आपका लक्षण पूरे आ जाएंगे तब एलोपैथी कहेंगी कैंसर बन गया। हमने आपको पहले ही लक्षण बता दिया कि अगर आपके ये लक्षण आ रहे हैं तो आप तुरंत सचेत हो जाइए। खून में बनी हुई गर्मी को कम करने के लिए भोजन के बीच में घूट घूट के पानी पी लीजिए। भोजन शरीर के अंदर बढ़ी हुई गर्मी को कम करने के लिए दाल या सब्जी में अच्छा घी डालिए और छौंक का प्रयोग ना करें, छौंक बाद में लगाए, आपकी सब्जी या दाल प्रयोग हो जाए, बन जाए, तब आप उसमें छौंक डालिए। और छौंक में भी जीरा या हींग का डालिए। बाकी प्याज टमाटर जो आपने खाने कच्चे खा लीजिए, इसको छौंक में कभी मत लगाना। और अगर तेल खाना बिल्कुल बंद कर दीजिए, क्योंकि तेल तेल भक्ति तेल अवश्य ही कैंसर की तरफ लेके जाए। तो आप वहाँ तेल का प्रयोग बिल्कुल बंद कर दीजिए। भोजन के साथ घी का प्रयोग कर लीजिए। अच्छे पानी की सब्जी दाल बनाने लग लीजिए। भोजन के बीच में बहुत बहुत बारंबार बारंबार जिह्वाम प्रक्षालनं कृत्वा भोजनं करितव्यं, बार बार जिह्वा के धोते हुए अपनी जिह्वा को साफ करते घूट घूट के पानी पीजिए। इस तरह से जब अगर आप घूट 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 के पानी पियेंगे तो शरीर में गर्मी नहीं बढ़ेगी, पेशाब ज़्यादा आएगा, गर्मी निकल जाएगी। और वो भयंकर रोग जिसको ये असाध्य कहते हैं, आयुर्वेद तो मानता नहीं किसी भी जरूरत के पश्चात होने वाले किसी भी रोग को असाध्य नहीं कहता, वो कहता प्रत्येक रोग को ठीक किया जा सकता है और हम उसमें आपको अवश्य ही फायदा करते हैं आयुर्वेद के अनुसार। आप भी देखिए, आप हमारे साथ चल करके देखिए, बार बार होने वाला बुखार कम हो जाएगा, आपकी थकावट कम हो जाएगी, मसल टेंशन कम होती चली जाएगी और ऑटो का जो झनझनाहट बढ़ गया वो ठीक हो जाएगा, याददाश्त जो कमजोर हो गई वो ठीक हो गया, और ये सब चीज़ें ठीक हो गई तो कैसा कैंसर बन ही नहीं सकता। हम तो बनने ही नहीं देंगे, क्योंकि आयुर्वेद कहता है कि रोग के पूर्व रूप होते हैं, पहले उसके लक्षण, फिर रूप, फिर रूप से, फिर सब प्राप्ति है। सब प्राप्ति पर आपको पता चलता है कैंसर बन गया, वैद्य आपको पहले ही बता देंगे और ये लक्षण है तो आप इनको कर लीजिए, ठीक हो जाएंगे। नहीं भी अगर आप डरे हुए, घबराए हुए या थक चुके इलाज कराते हुए बार बार बुखार ठीक नहीं हो रहा, जनरी ठीक नहीं हो रही है, है ऑटो का सुनपड़ा ठीक नहीं हो रहा है, तो आप एक बार सेवा का मौका दीजिए। स्क्रीन की वजह से जो आप नंबर देख रहे हैं किसी भी नंबर पर कॉल कर लीजिए, अपॉइंटमेंट लीजिए, मैं आपके रोग का सही समाधान करके आपकी प्रकृति के अनुसार आपका सही इलाज बताया जाएगा। नहीं तो जो मैं ये बता रहा हूँ पत्थर से भी ना कि मेरे से परहेज रही है, इसी से ठीक हो जाएंगे, दवाई की आवश्यकता नहीं है। ये परहेज बड़े कारगर है जो चीज़ मैंने बताई है। और भोजन में हमें पाँच किलो गेहूँ के अंदर दो किलो चना और एक किलो जौ मिला करके मोटे आटे की रोटी बनाई और आधा घंटा पहले बहुत दीजिए, देखिए ये बीमारी आपकी दूर हो जाएगी और बनने वाला भयंकर रोग अपने आप ठीक हो जाएगा।
गच्छामि पुनर्मिलना जा रहा हूँ, दोबारा मिलने के लिए निभाव के साथ कि आप स्वस्थ रहें, अपने परिवारजनों को स्वस्थ रखें, भारतवर्ष को स्वस्थ रखें। जय भारत, जय भारत।